प्रेंट्स टकीला पीना हम सबको बहुत पसंद है स्पेशली यूथ को और अक्सर हम लोग बार में जाके टकीला ओडर भी करते हैं अगर मैं आपको पूछू कि क्या आप पांच टकीला का नाम बता सकता है मतलब ब्रैंड नहीं बता सकते हैं आप ढूनते रह जाएंगे अक्सर होता है ना कि ब्रैंड की बारे में हम लोग को उतना ध्यान नहीं रहते हैं हम लोग बस टकीला पीने की वज़े से ही जाते हैं और टकीला बोलकर ही पीते हैं आज मैं सोचा कि आपको 5 उन टकिला ब्रैंड का नाम बता हूँ जो इंडिया में काफी फिमस है और बेस्ट टकिला ओफर भी करता है आपको और ये जानकरी आपको काफी हद तक इन्हों डिंक्स इंतिसियस्ट भी बना सकता है अगर आप वो किसी के साथ शेर भी करते है तो चलिए देखते हैं वो 5 टकिला कौनसा कौनसा है आगे बरते हैं फ्रैंस टकिला एक मेकशिकन ड्रिंक हैं और यह बनता है बलू अगावे प्लांट से अगर वो डिर नाुट장 लाइन अगर हों 100 प्रसन又 अगावे फ्लांट से बना है तो वो जेनूटा कहला इसलक है यह अगर वह क्स्ट होता है 100% pure टकिला भी है और यह जो 5 silver टकिला है यह आपको इंडिया में 2000 से लेकर 6000 रूपीज में कहीं भी मिल जाएगा तो चलिए countdown शुरू करते हैं नंबर 5 में कौन है एक बार देख लेते हैं Camino Real Tequila, Silver Tequila Camino Real के पास 70 साल से भी ज्यादा experience है टकिला क्राफ्टिंग करने के लिए, टकिला बनाने का traditional technique को सालों से इस्तिमाल करके larger production करते हैं ये company Camino अपना टकिला में यूज करता है Blue Ever Agave Plants जो specially collect किया जाता है sea level से 2000 मिटर उपर स्थित जमीन से और Camino का meaning है high ये जो उचे जमीन से Blue Agave को collect किया जाता है इसलिए इसका नाम रखा गया है high मतलब Camino और Camino एक mixed टकिला है मतलब 51% Blue Agave उसमें है बाकी जो है वो अलग-अलग spirit को मिला आ गया है थोरा सा Lord Proof टकिला है मतलब 35% alcohol के साथ ये आपको deliver करता है कलर कर बात करूँ तो ये obviously transparent कलर है और aroma में आपको मिलने वाला है sweet agave and subtle earthiness, floral, fruity and bit of spicy notes टेस्ट में आपको मिलता है silky smooth with blue agave flavors and a eco of molasses a pure expression of true टकिला चलिए number 4 की तरफ हुरुख करते हैं और देखता है कौन है सौजा टकिला नाम तो सुना होगा 1873 से सौजा आपको सर्फ करते आ रहा है world class टकिला legend के अनुसर Spanish बिजय करता योरोप से मंगवाय गया ब्रैंडी खतम हो जाने पर they begin to distill local agave drink which becomes North America's first indigenous distill spirit और इस golden spirit को 1873 में डॉन केंवियो सौजा ने लैप परसेन इवी का distillery से प्रोड्यूस करना शूरू किया नाम था टकिला and he become the first to export टकिला to the rest of the world again ये एक mixto टकिला है मतलब 51% blue agave इसमें है और बाकी जो है ये sugar cane spirit है color है bright silver with crystal hint aroma में आपको मिलेगा balance of agave and herbs notes with hint of spices और taste है full of agave and citrus note और finish में light body के साथ काफी short और warm है चलिए number three की तरफ रुक करते है number three में है ओश केरोवो silver टकिला oldest टकिला brand in the world since 1795 not only world first टकिला it's also the number one selling टकिला brand in the world ओश केरोवो silver एक mixto टकिला है मतलब 51% blue agave and बाकी जो है ये है sugar cane spirit fresh टकिला जैसे ही बनता है तुन तो उसको bottling किया जाता है to maintain its pleasantly balanced aromas टकिला काफी light and mild है जो showcase करता है blend of acidity and sweetness जो allow करता है easy drinking and mixing के लिए एक authentic silver टकिला है that musterfully balanced to bring out its caramel agave and herbal notes तो चलिए testing note में क्या मिलने वाला है वो तर आपको बोल देते हैं अगर आप pure टकिला पसंद करते हैं तो patron silver टकिला को आप आपको first choice में रख सकते हैं from 100% blue agave plant और इस टकिला को आज भी traditional method से बनाया जाता है आज भी थाहोना हुइल से baked agave को crush किया जाता है they do also use modern roller method it is the job of the master distillier to combine the two to make the recipe for patron और यह process एक significant difference ला देता है patron टकिला मी मेक्सिको का हैलिसको सिटी में बनने वाला यह टकिला crystal clear smooth and soft है nose में आपको मिलने वाला है fresh aroma of agave fruit and citrusy note palette में more agave and citrus और finish में आपको मिलने वाला है light mouth fill के साथ spicy and peppery note अब आता है number one की बारी number one में मैं आपको बोलूँँगा मैंने रखा है कुरालियो को कुरालियो सिल्बर टकिला यह एक 100% blue agave टकिला है pure टकिला है क्यों number one में रखा हूँ चल यह कारण देखते हैं since 1775 से यह डिस्टिलरी 100% blue agave टकिला डिस्टिल कर रहा है it is typically an orange टकिला which is specially distilled in copper pot still master distiller don leonardo इस टकिला का एक nickname मी रखा है और उसका नाम है the truth because that way the spirit is intent to capture the purest essence of agave flavor हम में से कही है कि जब भी टकिला पीते है टकिला शॉर्ट्स पीते है मंगर कुरालियो एक ऐसा brand है जो बोलता है कि उसको whiskey की तरह treat कीजिए और उसको brandy की तरह treat कीजिए मत्बब whiskey जैसे हम लोग neat पीटे हैं तो आप भी कुरालियो नीट पी सकते हैं ब्रैंडी जίας से हम लोग नीट पीते हैं या कभी-कभी अच्छा करके स्विल करके ब्रैंडी स्विल्टर ग्रास में धीरे-धीरे पीते हैं तो कुरालियो भी रिकॉमेंड करता है कि उसका जो टकिला है उसको आप वैसा और उस process को apply करके पी सकते हैं क्योंकि ये एक purest टकिला है और इसमें काफी fragrance, काफी note मिलता है जो अपको ऐसास करके पीना है तो अगर general concept का बात बात बोलू टकिला जो पीने का आदत है गल्प ये कुरलियों के साथ fit नहीं बैठता है अड़ाम से पीने के लिए recommend किया जाएता है तो कुरलियों एक सच में finest टकिला है चलिए aroma में क्या मिलने वाला है एक बद तो आपको बोल देता हूं a really light agave aroma with light and floral notes और taste में you can get fruity agave, little bit of arthy, बहुत simple but very nice और इसका body जो है ये है medium और slightly oily body काफी sweet agave notes और साथ में आपको fruit and paper का kick भी मिलने वाला है और finish is medium, smooth, hint of peppery note and very pleasant तो आज का countdown में मैंने आपको बताया 5 best टकिला, silver टकिला जो इंडिया में available है कभी कोशिश नहीं किये या try नहीं किये तो एक बद ट्राइ करके देख सकते है hopefully ये वीडियो को अच्छा लगा, अगर सच में चलगता है तो please like, share and subscribe करना मत भूलेगा और please drink responsibly and don't drink and drive टाडा, thank you, bye-bye